जैसा कि आप सभी को मालूम हो चुका होगा कि देवाशरीफ मेले का उद्घाटन 30 अक्तूबर को हो जाएगा 31 अक्तूबर से यहाँ पर सांसक्रितिक कारिक्रम शुरू हो जाएंगे लेकिन आज की वीडियो में हम बारबंकी की एक और दरगाह पर लगने वाले उर्स को दिखाएंगे यह दरगाह बारबंकी शहर में नागेश्वरनात मंदिर रोट पर पड़ती है इस आस्ताने में जो बुजर्ग आराम फर्मा रहे हैं उनका नाम हजरत कमाल الدین शाह है जो इमली वाले बाबा के नाम से मशूर है क्योंकि इनकी दरगाह पर एक बहुत ही बड़ा और पुराना इमली का पेल लगा हुआ है हजरत की क्या हिस्ट्री है इसके बारे में बहुत ही कम लोग जानते हैं लेकिन ये मशूर है कि यहाँ पर कई तरह की बीमारियों से परेशान लोग अपनी परेशानी लेकर आते हैं और उनको शिफा मिलती है हजरत का उर्स केवल एक दिन ही लगता है कुछ दुकाने और जूले के अलावा यहाँ पर ज़्यादा कुछ नहीं था लेकिन कुल शरीफ के वक्त दरगाह पर बहुत ही ज़्यादा भीर थी कुल शरीफ से पहले मदर्सों के बच्चों ने बहतरी नात शरीफ पढ़कर यहाँ पर समा बान दिया था सोटे से मेले में बच्चों ने बहुत इंजॉय किया दोस्तों इस वीडियो में इतना ही अब आने वाले दिनों में आपको हमारे चैनल पर देवा मेले से रिलेटेड नई नई अपडेट मिलती रहेंगी इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें